dear students, आज हम class 5th का, maths का, second chapter shapes and angles के बारे में पढ़ेंगे shapes and angles, सबसे पहले बात करेंगे shapes के बारे में shapes क्या होती है, shapes किसको बोलेंगे, figure और area, closed by a boundary boundary, कोई भी boundary के दवारा, कोई भी एक area close हो, या कोई भी, जिसके अंदर क्या है या तो करो हो, या कोई points हो, या कोई lines हो, उन से मिलके बनता है lines क्या होती है, बिल्कुल state, उनको lines बोलते है, points क्या होते है, dot को बोलते है और करो क्या होते हैं जो टेड़े हो यानि एक सीधे यानि अलग अलग डोट्स को अलग अलग पॉइंट से जोइन कर दे अब इसके अंदर बात करते हैं हम सेप्स के अंदर तो ये सारी की सारी क्या हैं ये सेप्स हैं सारी की सारी क्या हैं ये हमारे पास सेप्स गीवन है ये एक shapes given है, एक ये shapes given हमारे पास, एक ये shapes given हमारे पास अब इन shapes की बात कर ले थे हैं अब आगे बात करते हैं types of shapes की तो shape क्या होती है, कोई भी करव हो, point to line हो, वो मिलके क्या बनाती है, shape बनाती है अब types of shapes कितने types की होती है, two types की लेते हैं two types की shapes होती है सबसे पहले बात करें हम Closed Shape की Closed Shape किसे को कहेंगे Closed Shape किसे कहेंगे There is no gap in the shape It is called Closed Shape जिसके बीच में कोई भी gap ना हो यानि gap नहीं होना चाहिए उसेप के बीच में यानि अगर मैं कोई एक ऐसी सेप बना दू अब इसके बीच में gap है यहां पर भी कोई gap नहीं है इस सेप में भी कोई gap नहीं है अगर मान लो मैं एक ऐसी सेप बना देता हूँ जिसके अंदर gap हो तो वो Closed Shape नहीं कर लाएंगी वो दूसरी सेप कर लाएंगी दूसरी सेप पढ़ते हम Open Shape Open Shape कौन से होती है ऐसी सेप जिनके बीच में gap हो types कहेंगे यानि इनके बीच में जो है ये क्या है? fifty gap है इस सेप के बीच में भी क्या है? gap है यानि gap जिन सेप के बीच में होगा वो सेप क्या होंगे? open scholarships कहला हैंगे उन सेप कोा हम क्या बोलेंगे? उबलेंगे ऐब जैसे बात करते हैं कुछ shapes given है, इन shapes के बारे में बात करते हैं, जैसे एक shape ये given है, एक ये given है, एक ये given है, ये सारी के close shape है, अब इस shape की बात करें हम, इस shape के अंदर क्या है, एक side, दो side, तीन side, चार side, पांच side, पांच side, छे side, total कितनी sides है इसमें, six side इस shape में, इस shape की बात करते हैं, one, two, three, four, five, five, six, इसमें भी total कितनी सेप में हैं, कितनी साइड से, six साइड से, इस shape के अंदर बात करते हैं, one, two, three, four, five, six, इसमें भी कितनी साइड से, six साइड से, यानि हम six साइड से अलग-अलग different shapes बना सकते हैं, close shape भी अलग लग बना सकते हैं यानि ये भी close shape है ये भी close shape है ये भी close shape है बट ये सारी की सारी क्या different है बट इन में common क्या है कि सब के अंदर same sides है number of sides same है यानि sides कितनी इन सब के अंदर six sides है यानि six sides से हम क्या कर सकते हैं same side से हम क्या कर सकते हैं close shape बना सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं आगे next पढ़ते हैं इन shapes के बीच में एक ट्रम आती है angle, angle की बात करेंगे angle क्या होता है angle होता है कोई भी दो line ले ले हम एक line हमने ये ली एक line हमने ये ली, कोई भी दो line ले, उन दो line एक point पर meet करते तो उसके बीच में जो shape बनता है वो क्या कहलाता है angle कहलाता है यानि इसके बीच में जो ये shape बना हुआ ये क्या है angle है और इसके बाहर की side है ये भी angle ही कहलाएगा इसके अंदर बना ये भी angle है और इसके बाहर की side जो बना है यह भी एंगल कर लाएगा यानि एंगल किसको कहेंगे हम वेंट टू लाइन्स मीट एट वन पॉइंट अब दो लाइने एक पॉइंट पर मीट करती है तो उस पॉइंट के उपर जो से जगह बनती है उसके बीच में जो सिपेस बनता है उसको हम क्या बोलते है एंगल बोलते है ये बाहर की साइड बने रहा है ये भी एंगल कर लाएगा आगे पढ़ेंगे मैंगल के बारे में एंगल कैसे बनता है बाहर वाले एंगल को क्या बोलते है अभी तो फिलाल हम यही देखते हैं कि एंगल किसको बोलते है जब कोई भी दो लाइन एक पॉइंट पर मिट करते हैं उनके बीच का जो स्पेस होता है वो क्या कहलाता है अंगल कहलाता है अब उसके बात करते हैं इन फिगर्स को लेके जैसे बात करें हम यहाँ पर अब इनकी बात करें तो हमने अलग-अलग डिफरेंट सेप्स बनाई है अब इसके अंदर बात करें तो यह एंगल और यह एंगल अलग-अलग है ऐसे यह वाला जो एंगल बना हुआ हैं यह वाला एंगल और यह वाला एंगल इक्वल नहीं है यानि कोई भी six different कोई भी six side लें उन से different shape बनाएं तो उनके angles भी different होंगे यानि angles उनके same नहीं होंगे clearly देख सकते हैं यह वाला angle जो है इसके बराबर नहीं है यानि इन तीनों shapes के अंदर देखें कि यह वाला angle यह वाला angle और यह वाला angle तीनों के तीनों angles क्या हैं? different है यानि अगर कोई भी two shapes हैं और उनके angles नहीं है number of sides same है तो वह same figure नहीं कर लाएंगे वह different figure कर लाएंगे यहां से हम क्या देखे हैं कि कोई भी हमारे पास कोई भी कोई भी two shapes ले ली हमने और उनके जो angles हैं वो क्या है different हैं तो وہ shapes भी क्या होंगी? different होंगी number of sides उसमें same हो सकती है but shape क्या होंगी वो different होंगी यहाँ पर हम देख सकते हैं तीनों के तीनों shapes क्या है different है shape number one, shape number two, shape number three अब इन तीनों shapes की बात करें हम तो इन तीनों के अंदर क्या है side तो same है इन तीनों shapes में side हमने count की थी one, two, three, four, five, six six side है इसमें भी one, two, three, four, five five, six इसमें भी six sides है यानि इनके अंदर sides same है six है but यह सारी की सारी जो shapes है वो different है due to किसके कारण अलग अलग है different है यह angle के कारण different है अब आगे पढ़ते हैं आगे देखते हैं इसके अंदर angles के बाद polygon की बात करते हैं polygon की सको बॉलते है close shape with many sides यानि कोई भी close figure हो जिसमें बहुत सारी sides हो यानि एक close shape होनी चीए यानि यह shape क्या है open है, यहां से open है यहां से क्या ही है, open है but यह shape क्या है, closed है यानि एक ऐसी shape जो close हो, open नहीं हो gap नहीं होना चीए बीच में यानि close shape कोई भी होगी वो क्या कहलाएगा, जिसके बहुत सारी side होगी two or more than side होगी three or more than side होगी 3 से ज़्यादा side होगी जिस भी shape में वो क्या कहलाएगा, polygon कहलाएगा यानि polygon की बात करें तो हम अलग-लग different बात करें तो triangles की बात करते हैं, triangle में कितनी sides होती है, three sides होती है triangle में मारे पास कितनी sides होती है, three sides होती है अब rectangle की बात करें, ऐसे कोई भी एक polygon की बात करें तो triangle जो है, उसमें कितनी sides होती है, three sides होती है एक ऐसा polygon जिसके अंदर चार side उसको हम क्या बोलते है, rectangle बोलते है एक ऐसा पॉलिगन जिसके अंदर पांच साइड उसको हम क्या बोलते हैं पेंटागन बोलते हैं एक ऐसा पॉलिगन जिसके अंदर सिक्स साइड उसको हम क्या बोलते हैं हेक्जागन बोलते हैं एक ऐसा पॉलिगन जिसके अंदर 7 साइड हो उसको हम क्या बोलते हैं, हेप्टागोन बोलते हैं, एक ऐसा पॉलिगन जिसके अंदर 8 साइड हो, उसको क्या बोलते हैं, ओक्तागोन बोलते हैं, यानि ये साइड के बात करें, पॉलिगन के अलग लग नेम्स हैं, ट्रेंगल कि को कहेंगे हैग्जागन किसको कहेंगे हैप्टागन किसको कहेंगे और एक्टागन किसको कहेंगे ऐसे ही कुछ आगे बात करते हैं नोना गून किसको कहेंगे या जिसके अंदर नाइन साइड्स होंगे एक ऐसा पॉलिगन जिसके अंदर नाइन साइड्स को नोना गून बोले rectangle بن گیا کوئی بھی four sides का ले लिए हम ने यह क्या बन गया rectangle बन گیا ऐसे हम अगर बात करें Pentagon की तो Pentagon में कितनी sides होती है five sides होती है यानि one two three four five ये यह किती हो जाएंगी five sides हो जाएंगे मारे पास यहां पर ऐसे ही बात करें तो hexagon में भी कितनी sides होती है six sides होती है यानी वन, टू, ठी, फोर, फव्व, उftig, ऐसे different six sides होती है, ऐसी heptagon में कितनी sides होती है, seven sides होती है, अगर हôm बात करें, आगे octagon कि उसमें eight sides होती है, यानि different sets के ओपर क्या होती है, अलग-अलग number of sides पे डिपेंड कहाता है, उसका नाम क्या है, ट्रेंगल किसको कहेंगे जिसमें 3 साइड है, ट्रेंगल किसको कहेंगे हम जिसके अंदर 4 साइड है, पेंटागन किसको कहेंगे जिसके अंदर 5 साइड है, एक्जागन किसको कहेंगे जिसके अंदर 6 साइड है, हेप्टागन किसको कहेंगे जिसके अंदर 7 साइड है, एक्टा कि इसको केंगे जिसके अंदर नाइन साइड से डगागन कि इसको केंगे जिसके अंदर दस साइड से